नमस्कार आप सभी को। इस सेशन में हम आ, एक छोटा सा ट्रिकी caselet di डिस्कस करेंगे जो कि नंबर्स पर बेस्ड है। तो मैं चाहूंगा कि जिससे पहले आप सॉल्यूशन देखो उससे पहले खुद से एक बार वीडियो पॉज करके इसको ट्राई करो और फिर सॉल्यूशन देखना। तो चलिए, उम्मीद कर रहा हूँ आपने ट्राई किया होगा। अब हम इसको सॉल्व करते हैं। Five friends A B C D had some marbles with them. The number of marbles with each of them was a distinct prime number less than 26, है ना। तो A B C D A के पास कुछ कुछ मार्बल्स थी और इनके पास जो मार्बल्स थी वो प्राइम नंबर थी लेस देन 26। तो 26 से कम जो मेरे पास प्राइम नंबर होते हैं वो कौन कौन से होते हैं? दो होता है, तीन होता है, पांच, सात, two, three, five, seven, eleven, thirteen, seventeen, right, nineteen and twenty three. ये सारे के सारे प्राइम नंबर्स 26 से छोटे हैं। तो इनमें से कोई भी पांच वैल्यू हमको पिक करनी है पांच फ्रेंड्स को, बिकॉज सबके पास डिस्टिंक्ट नंबर ऑफ मार्बल्स हैं, डिस्टिंक्ट है ना, किसी बार सेम नहीं हो सकती। The total number of marbles with all of them was an even number, ठीक है। तो A B C D E हमसे कहा गया कि A plus B plus C plus D plus E is an even number, ये एक इवन नंबर है। अच्छा, sum of marbles with no two friends was a prime number. किसी भी दो फ्रेंड्स को अगर आप ऐड करोगे तो उनका सम प्राइम नहीं आना चाहिए। The number number of marbles with B was more than double that of C. तो बी के पास जो मार्बल्स हैं वो सी के डबल से ज्यादा हैं। ओके, एक कंडीशन तो ये दी गई है। आगे D has less than one third with E, so D के पास जो मार्बल्स हैं that is less than one third of E. तो अगर मैं थ्री को इधर ले जाऊंगा तो I can say E is greater than three D, यानी ई जो है डी के तीन गुना से ज्यादा होना चाहिए। दूसरी कंडीशन ये है, right. A had less than B, A के पास बी से कम है, right, and D had more than C, D के पास सी से ज्यादा है। तो ये मेरे पास कंडीशन दी गई है, इनके थ्रू मुझे क्रैक करना है, ये निकालना है कि ए बी सी डी के पास कितनी कितनी मार्बल्स हैं। तो सबसे पहले आ, हम शुरुआत कहाँ से करें? सबसे पहला क्लू जो हमें दिया गया है, इनके पास जो सम है वो इवन नंबर है। आप अगर कोई भी प्राइम नंबर देखोगे, सारे के सारे प्राइम नंबर्स ऑड होते हैं सिवाय टू के। अगर मैं सपोज यहाँ पर टू को नहीं लेता हूं तो I will take five odd numbers, और पांच ऑड नंबर्स का सम कभी भी इवन नहीं हो सकता, बिकॉज ऑड नंबर्स टेकन और odd numbers added, odd number of times will always be odd, है ना। पांच ऑड नंबर्स का सम कभी भी इवन नहीं आ सकता, राइट। सो मतलब मुझे टू को इंक्लूड करना ही पड़ेगा। तो अगर मैं टू को इंक्लूड करूंगा तो बाकी चार नंबर तो ऑड ही लेंगे, बिकॉज टू के अलावा तो कोई और इवन है नहीं। चार ऑड नंबर्स का सम क्या होगा? डेफिनेटली इवन होगा, और टू प्लस इवन क्या हो जाएगा? इवन हो जाएगा। तो इस केस में कंडीशन जो इवन वाली कंडीशन है वो सेटिस्फाई हो जाएगी। तो सबसे पहला क्लू आया कि मुझे टू को इंक्लूड करना ही है।
टू इंक्लूड हो गया, है ना, टू को हमने इंक्लूड कर लिया बिकॉज ऑफ दिस कंडीशन। अब नेक्स्ट कंडीशन इज कि किन्हीं भी दो फ्रेंड्स के पास जो मार्बल्स हैं उनका जो सम है that can not be a prime number. तो आप देखो हमें एक फ्रेंड के पास मार्बल मिल चुकी है टू, तो दूसरे फ्रेंड के पास थ्री हो सकती है क्या? Because two plus three five बन रहा है, इसलिए थ्री नहीं हो सकता, because five is a prime number, right. Two plus three मिलकर फाइव बन जाएगा जो कि एक प्राइम नंबर है, तो वो नहीं हो सकता। टू प्लस फाइव सेवन बन जाएगा, तो ये भी नहीं हो सकता। टू प्लस सेवन नाइन बन जाएगा, ये परफेक्टली फाइन हो सकता है। टू प्लस इलेवन थर्टीन बनेगा, ये नहीं हो सकता। टू प्लस थर्टीन फिफ्टीन बनेगा, ये हो सकता है। टू प्लस सेवनटीन नाइनटीन बन जाएगा, ये नहीं हो सकता। टू प्लस नाइनटीन हो सकता है, two plus twenty three twenty five, ये भी हो सकता है, है ना। अब मेरे पास कितने नंबर्स बचे हैं यहाँ पर? वन टू थ्री फोर फाइव, और पांच ही फ्रेंड है, मतलब मुझे नंबर्स तो मिल गए, है ना। किसके पास कितनी है ये अभी नहीं पता, लेकिन मुझे ये पता चल गया कि इनके पास जो मार्बल्स हैं वो कितनी है, two seven thirteen nineteen twenty three. तो एक बहुत बड़ी लीड हमें यहाँ पर हाथ लगी कि हमें ये मिल गया कि कितनी कितनी मार्बल्स इनके पास हैं, राइट। अब कौन सी किसको असाइन करनी है इसके लिए मैं ये कंडीशंस देखता हूँ, राइट। तो कंडीशंस क्या है? सबसे पहले ये देखो, सबसे बड़ी कंडीशन मुझे ये दी गई है कि E is greater than three D, E जो है थ्री डी से बड़ा है, राइट। अच्छा, क्या D की वैल्यू टू हो सकती है? Because two is the least one, two यहां पर सबसे छोटा है, लेकिन हमें दिया गया है कि D तो C से बड़ा है, तो D तो सबसे छोटा हो नहीं सकता ना, क्योंकि D C से तो बड़ा है ना। So D can not be two, D two नहीं हो सकता, है ना। और E जो है D के तीन गुना से बड़ा होना चाहिए। तो अगर मैं E को ये लेता हूं सेवन, D को सेवन लेता हूं, अगर D को मैंने सेवन लिया तो इसका तीन गुना होगा इक्कीस, तो इक्कीस से बड़ा कौन सा नंबर है? तेईस, ये E हो जाएगा। So this is perfectly okay. लेकिन अगर मैं D को सेवन के अलावा कुछ और लेता हूं, थर्टीन लेता हूं, तो थर्टीन का तीन गुना तो थर्टी नाइन होता है, और उससे बड़ा कोई प्राइम नंबर यहां पर है ही नहीं, राइट। तो मेरे पास सिर्फ एक ही यहां पर कंडीशन बची कि D को मुझे सेवन ले लेना चाहिए, है ना, और ये जो ट्वेंटी थ्री है वो किसकी वैल्यू हो गई? E की वैल्यू हो गई, राइट। ये दोनों असाइन हो चुके हैं। अब B is greater than two C, है ना, तो B is greater than two C। अभी आप ये देखो कि अगर C को मैं ये, ये या ये वाली वैल्यू, इन तीनों में से कोई एक दे सकता हूं, तेरह और उन्नीस नहीं दे सकता, बिकॉज तेरह का डबल तो छब्बीस होता है और उन्नीस का डबल अड़तीस होता है, और उनसे बड़ा कोई नंबर यहां पर नहीं है, राइट। छब्बीस या अड़तीस से बड़ा कोई भी नंबर यहाँ पर नहीं है, सो दैट्स वाई हम C की वैल्यू ये तो नहीं ले सकते। सो मुझे हर हालत में C की वैल्यू टू ही लेनी पड़ेगी, और B इसके डबल से ज्यादा ही होगा, चाहे तेरह हो या उन्नीस हो। मुझे कहा गया कि A is less than B, A जो है B से छोटा है। अब मेरे पास A और B बचे हैं ना, तो A जो है B से छोटा हो गया, ये A हो गया और ये क्या हो गया, B हो गया।
D is greater than C satisfy हो रहा है क्या? यस, बिल्कुल हो रहा है, D greater than C, right. तो हमारे पास ये पांचों नंबर्स आ गए और किस किस के पास कितनी मार्बल्स हैं ये भी हमें पता लग गया। तो इस तरीके से हमने इसको क्रैक किया, राइट। तो ये उम्मीद करता हूं आपको ये सेशन पसंद आया होगा। छोटा सा सेशन था लेकिन हमने यहाँ पर एक ट्रिकी केसलेट को सॉल्व करना सीखा। कितने लोग वीडियो पॉज करके खुद से इसको कर पाए थे, कमेंट में यस टाइप करना। कितने लोग नहीं कर पाए थे, थोड़ी सी हिंट लेनी पड़ी तो वो भी बताना, राइट। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। Thank you so much.